Hello dear student of class fifth. बच्चों, आज हम हिंदी व्याकरण में पाठ चार संज्ञा का अध्ययन करेंगे। तो बच्चों, आपने पिछली कक्षाओं में पढ़ा ही होगा कि किसी व्यक्ति, प्राणी, वस्तु या स्थान या भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। ठीक तो आप बच्चों देखिए, इस संसार में जितने भी प्राणी हैं, वस्तु हैं या स्थान है या भाव हैं, उनको हम किसी न किसी के नाम से बुला, बुलाते हैं या पुकारते हैं। और यही जो नाम होते हैं, यही बच्चों संज्ञा कहला, कहलाते हैं। तो देखिए, जैसे यहाँ उदाहरण में दिया भी है कि नीलम प्रेमचंद की पुस्तक पढ़ रही है। यह नीलम क्या है बच्चों? ये एक व्यक्ति का नाम है। अच्छा, यहाँ पर इस लड़की का नाम नीलम है। अब प्रेमचंद ये एक लेखक का नाम है जिसकी वो पुस्तक पढ़ रही है। और की पुस्तक को भी बच्चों देखिए यहाँ पर रेखांकित किया गया है। पुस्तक भी एक संज्ञा का नाम है। पढ़ रही है यह आपका क्रिया है। तो नीलम बच्चों ये व्यक्तिवाचक संज्ञा है। प्रेमचंद ये आपका ये भी व्यक्तिवाचक संज्ञा है। और पढ़ पुस्तक, पुस्तक आपका बच्चों आपका है जातिवाचक संज्ञा। दूसरा उदाहरण आप देखिए, कृष्ण सुदामा की मित्रता प्रसिद्ध है। यहाँ पर कृष्ण और सुदामा दोनों एक व्यक्ति विशेष का नाम है और मित्रता बच्चों एक भाव है, तो ये आपका भाववाचक संज्ञा है। उसके पश्चात बच्चों देखिए एक और उदाहरण, रवि ने बहन के लिए खिलौना खरीदा। रवि भी बच्चों आपका एक व्यक्ति विशेष का नाम है। बहन क्या है आपका? एक जाति का नाम है, जिसमें देखो बहन यानी जाति का मतलब बच्चों यहाँ आपके कास्ट से मतलब नहीं होता, यानी एक श्रेणी में आने वाले जितने भी जीव जंतु हैं। मान लीजिए बहन है तो बहन में आपकी छोटी बहन भी हो सकती है, बड़ी बहन भी हो सकती है। तो यहाँ बहन के अंतर्गत सभी तरह की बहनें आएंगी। के लिए खिलौना लाया, खिलौना क्या है? ये भी आपका जातिवाचक संज्ञा है। तो बच्चों देखिए यहाँ और कुछ व्यक्तियों के भी नाम दिए हुए हैं। पहला है व्यक्तियों के नाम में नीलम, प्रेमचंद, कृष्ण, सुदामा, रवि और बहन, जैसा कि यहाँ आपको बताया है मैंने पहले ही। उसके पश्चात वस्तुओं के नाम भी दिए हैं, पुस्तक, खिलौना, अभाव के नाम में मित्रता। ये सारे शब्द जो हैं हमें संज्ञा के के बारे में दर्शाते हैं कि ये जितने भी नाम हैं, चाहे व्यक्ति के नाम है या जाति के नाम है या भाव के नाम है, यह भी ये सब एक संज्ञा विशेष के नाम है। उसके पश्चात है बच्चों संज्ञा के भेद। संज्ञा के बच्चों मुख्यतः तीन भेद माने गए हैं। पहला व्यक्तिवाचक संज्ञा, दूसरा जातिवाचक संज्ञा और तीसरा भाववाचक संज्ञा।
तो सबसे पहले है बच्चों व्यक्तिवाचक संज्ञा। जिस संज्ञा शब्द से किसी विशेष व्यक्ति, प्राणी, वस्तु या स्थान का पता चलता है, उसे व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। अर्थात बच्चों, ये वो संज्ञा शब्द हैं जो किसी विशेष व्यक्ति के तरफ हमें इशारा करते हैं। जैसे देखिए, यहाँ उदाहरण भी दिया है, श्री कृष्ण ने अर्जुन का रथ चलाया। यहाँ किसने चलाया था? श्री कृष्ण ने। यानी यहाँ पर हमारा श्री कृष्ण क्या है, एक व्यक्ति के बारे में बताता है। व्यक्ति बच्चों बच्चों यहाँ पर एक पर्सन से नहीं मतलब है, एक विशेष व्यक्ति से नहीं। यहाँ व्यक्ति का मतलब है जिस नाम से हम उसको बुलाते हैं और उसके अलावा वो नाम किसी और के लिए हम प्रयोग में नहीं ला सकते हैं। अब यहाँ देखिए, अर्जुन का रथ किसने चलाया था? श्री कृष्ण ने। तो यहाँ श्री कृष्ण का अर्थ हो जाएगा बच्चों भगवान श्री कृष्ण से है। दूसरा है, उन्होंने गीता का उपदेश दिया था। अब गीता भी बच्चों हमारे एक शब्द है, यानी एक हमको एक विशेष पुस्तक के बारे में बताता है कि श्री कृष्ण के जितने भी उपदेश हैं वो एक गीता का, गीता के अंदर है। तो यहाँ जो गीता शब्द है ये भी हमको एक विशेष पुस्तक के बारे में बता रहा है। उसके पश्चात है कुरुक्षेत्र में युद्ध का हुआ। अब कुरुक्षेत्र हमको क्या बता रहा है? यह एक स्थान के बारे में बता रहा है जहाँ पर महाभारत का युद्ध हुआ था। तो श्री कृष्ण, गीता और कुरुक्षेत्र एक ये व्यक्ति, एक विशेष व्यक्ति विशेष के नाम हो गए। तो ये हमारा हो जाता है व्यक्तिवाचक संज्ञा। उसके पश्चात है बच्चों दूसरा है जातिवाचक संज्ञा। देखो लिखा है कॉमन नाउन। जिस संज्ञा शब्द से किसी प्राणी, वस्तु या स्थान की पूरी जाति का बोध होता है उसे जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। बेटा यहाँ पर प्राणी, वस्तु या स्थान की पूरी जाति का मतलब है, जैसे देखिए एक उदाहरण तौर पर हम देखते हैं, घोड़ा दौड़ रहा है। अब घोड़ा तो शब्द बच्चों किसी भी घोड़े के लिए आ सकता है। हम घोड़ा में कौन सा घोड़ा लेंगे? सफ़ेद घोड़ा लेंगे, काला घोड़ा लेंगे, कि भूला लेंगे, कि मोटा घोड़ा लेंगे, कि पतला घोड़ा लेंगे। इसमें ये नहीं दिया है कि कैसा घोड़ा, यानी घोड़ा दौड़ रहा है, यानी घोड़ा जाति के अंदर हमारे सभी प्रकार के घोड़, घोड़े आ जाएंगे। अर्थात ये हमारा घोड़ा शब्द जो है एक विशेष जाति के बारे में बता रहा है। <coughs> दूसरा है साधु। साधु तप कर रहा है। अब साधु बच-, बच्चों क्या है, ये भी एक जातिवाचक संज्ञा है। अब साधु भी हमें संसार में जितने तरह के साधु हैं, सबके बारे में बता रहा है ये। यानी एक साधु नाम की एक जो जाति है उसमें ये सभी आ जाएँगे, तो इसीलिए साधु भी हमारा जातिवाचक संज्ञा है। उसके पश्चात देखिए, यह मेरी पुस्तक है। अब पुस्तक शब्द बच्चों जैसा कि मैंने यहाँ बताया है, पुस्तक के अंतर्गत कौन सी पुस्तक, अभ्यास पुस्तक, कहानी की पुस्तक, कि आपका उपन्यास, यानी जितने चीज़ें आपकी पढ़ने वाली होती हैं वो सब पुस्तक ही होती हैं। यहाँ पर ये नहीं लिखा है कौन सी पुस्तक, तो यहाँ पुस्तक के अंतर्गत जितनी भी पुस्तकें होंगी वो सारी आपकी आ जाएँगी, यानी पुस्तक शब्द एक जाति के बारे में बता रहा है। तो ये हुआ आपका पुस्तक शब्द जातिवाचक के अंतर्गत आएगा। उसके पश्चात है बच्चों भाववाचक संज्ञा। भाववाचक संज्ञा क्या है? जो संज्ञा शब्द किसी गुण, दोष, भाव, दशा आदि का बोध कराते हैं वे भाववाचक संज्ञा कहलाते हैं। अब यहाँ पर देखिए गुण दोष, गुण का अर्थ तो बच्चों आप जानते हैं कि अच्छाई, और दोष भी, दोष यानी बुराई, किसी संज्ञा का जो दोष बुराई भी होता है वो भी संग, उस वो भी एक भाव होता है, वो तो हमारे मन में होता है। मान लीजिए हम कहें वह लड़का पढ़ने में बहुत तेज है, तो वो तेज क्या है, उसका एक गुण है। लेकिन ये कहेंगे वह लड़का बहुत ही आलसी है, आलसी क्या है, उसका अवगुण है यानी दोष है। तो उसका दोष भी बच्चों वो भी एक भाववाचक संज्ञा के बारे में बताता है, इसलिए आपका दोष भी भाववाचक संज्ञा के अंतर्गत आएगा। फिर है भाव। भाव का अर्थ तो आप लोग जानते ही हैं, रोना, हंसना, गाना, प्यास, थकान, ये सब क्या है, भाव है, एक हमारे मन में उत्पन्न होने वाले भाव हैं, इसलिए ये भाववाचक संज्ञा के बारे में बताता है। तीसरा है दशा। दशा का अर्थ है बच्चों स्थिति, अवस्था या आयु। अगर हम पूछें कि उसकी दशा कैसी है, तो दशा में बच्चों मान लीजिए कि पहला ले लेते हैं हम अवस्था के रूप में, अवस्था यानी आयु हो जाता है, तो वो अवस्थ-, उसकी अवस्था पाँच साल की है या दस साल की है या पचास साल की हो गई। और दूसरा हो गया स्थिति। स्थिति में बच्चों अमीर गरीब या आपका कहे स्वस्थ हुआ या कमज़ोर हुआ, तो आप ऐसे भी लिख सकते हो कि उसकी स्थिति बहुत अच्छी है या उसकी स्थिति बहुत बुरी है। और या तो आप शारीरिक रूप से अगर लेंगे तो वह उसकी स्थिति या उसकी दशा बहुत ही दुर्बल है, वह बहुत शारीरिक रूप से बहुत दुर्बल हो गया है या वह शारीरिक रूप से बहुत बलवान हो गया। यानी दशा के अंतर्गत बच्चों ये सारे आपके आएँगे। तो देखिए इसके बाद भी देखिए यहाँ पर कुछ उदाहरण दिया है, गर्मी के कारण थकान हो रही है। अब गर्मी शब्द क्या है? ये भी एक भाव है और के कारण क्या हो रहा है? थकान हो रहा है। थकान भी बच्चों हमारे मन का एक भाव है। अगर हम महसूस करते हैं कि थकान हुई तो हुई, अगर हम नहीं महसूस करते हैं थकान तो हमको थकान नहीं महसूस होता है। दूसरा है थकान से प्यास लग रही है। प्यास भी बच्चों एक भाव ही है। फिर है बुढ़ापा आ गया है। अब बुढ़ापा क्या है? हमारा दशा है। बुढ़ापा बच्चों हमारा दशा के अंतर्गत आएगा, तो बुढ़ापा आ गया है। ये भी बच्चों शब्द गर्मी, थकान, प्यास और बुढ़ापा, ये हमारे सब भाव को दर्शाते हैं, इसलिए ये हमारे भाववाचक संज्ञा के अंतर्गत आएंगे। उसके पश्चात बच्चों यहाँ संज्ञा के देखिएगा दो भेद और दिए गए हैं। पहला है द्रव्यवाचक संज्ञा और दूसरा है समुदायवाचक संज्ञा या समूहवाचक संज्ञा। तो सबसे पहले बच्चों हम देखेंगे द्रव्यवाचक संज्ञा। द्रव्यवाचक संज्ञा वे संज्ञा होते हैं जिसमें किसी पदार्थ आदि का बोध कराता है, जैसे सोना, चांदी, लोहा, गेहूं, तेल। और इसके अंतर्गत बच्चों दूध भी आपका द्रव्यवाचक संज्ञा के अंतर्गत ही आ जाएगा। यानी वे संज्ञा शब्द जो हमको ठोस और द्रव्य यानी लिक्विड बेटा जिस तरल कहते हैं उनके बारे में बताता है, वो हमारे द्रव्यवाचक संज्ञा कहलाते हैं। उसके पश्चात है समुदायवाचक या समूहवाचक संज्ञा, जिसको कहते हैं बेटा कलेक्टिव नाउन। देखिए, जो संज्ञा शब्द किसी प्राणी या वस्तु के समूह या समुदाय का बोध कराते हैं उन्हें समुदाय या समूहवाचक संज्ञा कहते हैं। इस संज्ञा शब्द में बेटा जितने भी जैसे समूह के बारे में बताने वाले शब्द ही आएंगे। देखिए जैसे सेना, जुलूस, सभा, जनता, ये हमारे क्या है, एक समूह के बारे में बता रहे हैं। मान लीजिए अब सेना क्या है, सेना सेना शब्द बच्चों देखिएगा ये आपका एक बहुवचन शब्द है, चाहे एक रहे चाहे दस रहे ये सेना ही कहलाता है। तो जैसे भारतीय सेना बहुत ही शक्तिशाली है, या जुलूस, वहाँ लोगों का जुलूस लगा हुआ है, या सभा, हमारे स्कूल में प्रतिदिन एक सभा होती है और जनता जनता नेताजी का भाषण सुनने गई थी। तो ये सब शब्द बच्चों हम केवल समूह या समुदाय के लिए ही उपयोग में लाते हैं, इसलिए ये आपके समूह या समुदायवाचक संज्ञा कहलाते हैं। उसके बाद बाद है बच्चों आपका देखिए भाववाचक संज्ञा बनाना, यानी हम भाववाचक संज्ञा कैसे बना सकते हैं। देखिए, जो यहाँ पर देखिए, पहला दिया है जातिवाचक संज्ञा से भाववाचक संज्ञा, दूसरा है क्रिया से और तीसरा है विशेषण शब्दों से। तो पहले हम देखेंगे जातिवाचक से भाववाचक संज्ञा कैसे बनता है। बच्चा से बच्चों बचपन बना है, मित्र से मित्रता है, मनुष्य से मनुष्यता है, फिर है मानव से मानवता है, पशु से पशुता है। और यहाँ बच्चों फिर एक शब्द देखिएगा लिखा है पशु से फिर पशुत्व, तो आपका पशु के लिए पशुता और पशुत्व दोनों शब्द रहेगा। उसके बाद बच्चों देखिए क्रिया से कैसे बनते हैं भाववाचक शब्द। हंसना से हंसी, लिखना का लिखावट, रोना का रुलाई। और उसके पश्चात है बच्चों विशेषण शब्दों से भाववाचक संज्ञाएं। मीठा का मिठास, ऊंचा का ऊंचाई, वीर का वीरता। तो बच्चों आज हमने इस पाठ में सीखा किसी व्यक्ति, प्राणी, वस्तु, स्थान अथवा भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। उसके पश्चात है मुख्य रूप से संज्ञा के तीन भेद माने गए हैं, व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा और भाववाचक संज्ञा। और इन तीनों के अलावा संज्ञा के दो अन्य भेद भी माने गए हैं, पहला द्रव्यवाचक संज्ञा और दूसरा समूहवाचक संज्ञा। ठीक, और उसके बाद अंतिम में हमने जाना कि जातिवाचक संज्ञा विशेषण और क्रियापद शब्दों से भी बनाए जाते हैं। तो बच्चों इसी के साथ यह पाठ समाप्त होता है।